हनुमान जी की जिंदगी में, मतलब सुंदरकांड में बहुत कुछ व्याख्यान किया हुआ है, आपको कौन-कौन सी बातें हनुमान जी की, क्योंकि आप बहुत परम भक्त हैं हनुमान जी के, कौन-कौन सी बातें सबसे ज्यादा अच्छी लगी हैं पूरी जिंदगी में जितने भी उनके विवरण हैं?
ऐसी कोई बात है ही नहीं जो हनुमान जी की अच्छी ना लगी हो। अगर उसका वर्णन करने बैठे तो उसका बखान नहीं हो सकता। श्री हनुमान जी महाराज की सबसे बड़ी क्वालिटी यह है कि परम सुप्रीम पावर होने के बाद भी कौन है? राम दूत अतुलित बलधामा। अतुलित बलधामा है हनुमान जी, लेकिन उसके बाद भी हैं कौन? रामदूत।
अतुलित बलधामा।
रामदूत हैं।
हाँ।
हैं क्या? अतुलित बलधामा, कंचन बरन विराज सुवेशा। हनुमान जी प्योर गोल्ड है, कोई पुअर नहीं है। आपके पॉडकास्ट का नाम भी है द रिच, और हनुमान जी द रिच गॉड है।
हम्म।
कंचन बरन, सोने की जिसकी देह हो, कानन कुंडल वो सोने का, पूरा स्वर्णमय जिसकी देह हो, लेकिन इतना सब कुछ होने के बाद भी सूक्ष्म रूप धरी सियहि दिखावा, विकट रूप धरी लंक जरावा।
सिंह ही दिखावा,
और जब जरूरत पड़ी तो भीम रूप धरी असुर संहारे।
लंका असुर। क्या
लेकिन उसके पीछे मोटिवेशन एक ही है, ये किसी को दिखाने के लिए नहीं, देखो मेरा विकट रूप देखो मैं बड़ा हो गया, ये नहीं। इसके पीछे मोटिव एक ही था। माँ को उदास देखा लंका नगरी में, माँ ने एक बार कहा बेटा इतने छोटे छोटे बंदर इतने बड़े बड़े राक्षस करेंगे क्या, बंदर बिगाड़ेंगे क्या उनका।
हम्म।
एक ही पांव दबाया अशोक वाटिका में, हड़ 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 भयंकर रूप धारण करके कनक भूधराकार शरीरा, और बस सीता जी को फिर कहना पड़ा बस बेटा छोटा हो जा, अगर कोई कहे हनुमान जी से कि आप कौन, तो कौन है हनुमान जी?
छोटा हो जा।
तुलसीदास जी एक जगह लिखते हैं, अघटित घटन सुघट विघटन।
हाँ।
दुनिया में जो काम अघटित हो, कोई कहते जा तो जिंदगी में सक्सेस नहीं हो सकता, जा तो जिंदगी में ये नहीं कर सकता, जा तो जिंदगी में वो नहीं कर सकता, मैं कहता हूं श्री हनुमान जी की शरण में आ जाओ। अघटित घटन ए सुघट विघटन, ऐसी बिरदावली नहीं आन की, जाके गति है हनुमान की।
क्या बात बात है।
और कोई घटना घटने जा रही है, आपके जीवन में कोई ऐसी घटना घटने जा रही है जो आपके हित में नहीं है, वहां हनुमान जी विघटन बन जाते हैं। मेरे भक्त का कोई बाल बांका नहीं कर सकता। इसलिए मोटिवेशन एक ही था पीछे बाद में, सूक्ष्म रूप धरि सियहि दिखावा, विकट रूप धरि लंक जरावा, भीम रूप धरि असुर संगारे। उसके पीछे क्या कारण? राम चंद्र के, रामचंद्र के काज के लिए मैं कुछ भी हो सकता हूं।
रामचंद्र जी के काज संवारे, काज संवारे। सही बात।
इसलिए मैं अपने युवानों को कहता हूं, भाई अपने जीवन में राम काज करना प्रारंभ करो, तब हनुमान जी कृपा करेंगे। और राम काज का अर्थ यह है कि कोई राम जी के मंदिर में जाके घंटी बजाना, झाड़ू लगाना, प्रसाद चढ़ाना, ये सब नहीं, ये भी है, लेकिन अच्छे कार्य करते रहेंगे अगर, तो वो राम काज है, तब हनुमंत कृपा होती है।
एक मेरे को सबसे अच्छी क्वालिटी जो मैं उनकी, मेरे को एक मतलब जब मैं सुंदरकांड पढ़ता हूँ, एक लाइन है सुंदरकांड के अंदर कि जस जस सुरसा बदन बढ़ावा, तास दून कपि रूप दिखावा, सत जोजन ते आनन किन्ना, अति लघु रूप पवन सुत लीना।
हाँ, ते ही आनंद कीना अति लघु।
तो हनुमान जी जब जा रहे होते हैं तो ये चतुराई कितनी है उनके अंदर कि मुझे अगर ये चाहते हैं कि मैं खा लूं तो बिल्कुल छोटे होके उनके मुंह में अंदर जाके वापस आ जाते हैं और फिर कहते हैं माता छोड़ दो।
ये प्रसंग बड़ा अच्छा है।
हाँ, इस पे मैं चाहता हूँ आप
हनुमान जी महाराज जा रहे हैं उड़ते हुए, सबसे पहला रास्ता रोका मैनाक पर्वत ने, सोने का पर्वत।
जी। हाँ।
फिर उसको कहा हनुमान जी ने, हनुमान ही परसा।
हाँ।
हनुमान जी कल का प्रैक्टिकल होना देखिए, सोने का पर्वत सामने आ गया तो उसको ये नहीं कि ओए तू क्या सोने का पर्वत है, मैं खुद देख क्या हूँ, मैं खुद सोने का हूँ।
हम्म। हम्म, मैंने तो सूर्य खा रखा है।
हाँ नहीं नहीं, लेकिन हनुमान जी ने उसका सम्मान किया। क्या किया?
हाँ।
हनुमान ते परसा। जैसे कोई आपको बार बार कहे भाई जूस पी लो, जूस पी लो, चाय पी लो, चाय पी लो, और आपको नहीं पीनी तो हम क्या करते हैं, अरे नहीं नहीं भाई बस प्लीज़ यार मन नहीं है, उसको हाथ लगा देना, यानी कि उसका सम्मान हो गया।
हाँ। हाँ। हाँ।
हाँ कोई बार हो गया आओ यार चलते हैं चलते हैं, नहीं नहीं भाई प्लीज़ यार तुम जाओ, तो उसको लगता है नहीं यार मेरा रिगार्ड हो गया।
हाँ, हाँ। हाँ।
तो हनुमान जी ने क्या किया, उस सोने के पर्वत का रिगार्ड किया, उसको हाथ लगाया।
हम्म।
हनुमान ते परसा कर पुनकीन प्रणाम। और फिर क्या हुआ?
हम्म।
राम काज कीने बिनो मोई कहाँ विश्राम।
कहाँ विश्राम।
लेकिन उसके बाद देवताओं की माता आई, देवताओं ने भेजा। ये देवताओं को बड़ा डाउट रहता है।
हाँ, हमें <laughs>
देव हमेशा देखिए ये नहीं देख रहे कि तुम तो देव हो, लेकिन जिसकी परीक्षा लेने भेजा वो महादेव है।
हाँ। महादेव हैं।
हाँ हनुमान जी जा रहे हैं। जात पवन सुत देवन देखा, जान्यू कहूं बल बुद्धि विसेखा।
देहा विसेखा।
सुरसा को भेजा। कौन है सुरसा? राक्षसी नहीं है, ये नागों की माता है, देवताओं की माता।
अच्छा। ओ।
जात पवन सुदेवन देखा जानो को बल बुद्धि विषय का सुरसा।
बदन पैठी विस्तार
जैसे हनुमान जी जात पवन सुदेवन देखा जाने को बल बुद्धि विषय का। आगे सुरसा नाम अहिन के माता, पठइन आई कही तई बाता, आसुरन मोई दीन आहारा, सुनत बचन कह पवन कुमारा।
माता। कुमारा।
है बंदर,
हाँ, हाँ।
खा जाऊंगी खा जाऊंगी खा जाऊंगी। हनुमान जी मन ही मन सोच रहे हे भगवान, चो गांव बसा नहीं, चोर पहले आ गए।
<laughs> क्यों अभी क्यों? <laughs>
फिर हनुमान जी मन में सोचे, इसका मतलब रावण के राज्य में प्रवेश हो गया। बहुत डिफाइन करके बता रहा हूँ छोटी सी उसमें, अगर इसको प्रसंग को गाऊं तो पूरा podcast खत्म हो जाएगा इसमें।
हाँ। जी। हाँ जी।
हनुमान जी ने सोचा खाने वाले मिल गए, इसका मतलब रावण के राज्य में आ गया।
आ चुके हैं, हाँ।
यानी कि रावण तो दस दस मुख से खाता है,
हाँ।
वो दस दस मुख से खाता है, और ये भी खाने वाली मिल गई।
हम्म।
यानी कि जिस राज्य में सब खाने ही खाने वाले हों, खाने ही खाने वाले हों, समझ लेना चाहिए रावण राज्य आ गया।
हम्म। हम्म।
ये खिलाने वाले नहीं है। तो कहूं महिष मानुष धेनु खर अज खल निशाचर भच्च ही, सुंदरकांड।
हम्म, हाँ, सुंदरकांड।
हाँ, तो जैसे ही हनुमान जी ने मन ही मन सोचा, हे भैया हम कौन सा दाल भात है जो हमको खा जाओगी।
<laughs>
लेकिन हनुमान जी ने सोचा, माँ अच्छा ठीक है तुम मुझे खा लेना। ये डाउन टू अर्थ तो देखो, हर बंदे के साथ डील करते हुए चलते हैं, उसका नाम है हनुमान। कितनी सुप्रीम पावर होने के बाद, इतना बड़ा आदमी होने के बाद, लेकिन एक छोटे से छोटे बंदे से भी जब मिले तो उसको लगता है यार बड़ा हंसमुख आदमी है यार, बड़ा यार बिल्कुल यार अमेजिंग नो डाउट व्यक्ति है।
हम्म। रावण के आगे भी बोलते हैं जही में मारा तही में मारे, मैंने नहीं हाथ उठाया पहले, मेरे को आके वो करा।
हाँ हाँ हाँ, अब अब देखो आप तुरंत क्या हुआ, माँ मैं आती बार खा लेना। एक अपना हनुमान जी ने एक मतलब अपनी कोई बात रख दी कि भाई आप माँ ऐसे कर लेना।
जी।
लेकिन हो वो तो परीक्षा लेने आई थी ना, बल और बुद्धि की दो परीक्षा लेनी है।
हम्म, अच्छा।
बल की परीक्षा के लिए उसने क्या किया, हनुमान जी नहीं मानिए बंदर बाद में कौन आता है, खाऊंगी खाऊंगी।
हाँ, हाँ, हाँ।
हनुमान जी ने कहा अब देर तो हो ही रही है, ले माँ खा ले। तो जैसे ही सुरसा नाम इनके माता पटी ने आई कही ते माता आसुर मोई दीन आहारा, आज मुझे देवताओं ने आहार दिया है। आसुरन मोई दीन आहारा, सुनत बचन के पवन कुमारा, राम काज करी फिर मैं आवऊं। एक बार सीता कई सुधि प्रभु ही सुनाओ, तव तव बदन पैठी हूँ आई, सत्य कहूँ मोहि जान दे माई।
नहीं, जान दे माई। आहा, कितने प्यार से।
सत्य कह रहा हूं मां जाने दे। लेकिन जब नहीं मानी, जैसे ही सुरसा ने मुख खोला, हनुमान जी भी प्रवेश कर गए। और जैसे उसके मुख में प्रवेश किया, अंदर पूरे ही चले गए। अंदर जाके माना हनुमान जी के हाथ में गदा तो थी, दिल देख रहे हैं ठीक है इसका कि नहीं, अंदर सब चेक कर रहे हैं लीवर ठीक काम कर रहा कि नहीं, आराम से अंदर है।
<laughs>
अब जैसे ही इसने मुख बढ़ाया, सोलह योजन मुख ते ठये,
तुरंत पवन सुत बत्तीस भयो।
हनुमान जी तुरत पवन सुत बत्तीस भयो।
भयो।
ये बाबा डबल ही करता, थूक में करता काम।
<laughs>
फिर जस जस सुरसा बदन बढ़ावा, जितना सुरसा ने बदन बढ़ाया तेरी तो है डबल हो गए हनुमान जी। था सुदून कपि रूप दिखावा।
ये देख।
हार के इसने सोचा कि सौ योजन का समुद्र है, सौ योजन ही मुंह खोल दे, देखो बंदर कितना होता है।
हम्म।
लेकिन सत जोजन ते आनन की ना, ये क्वालिटी है हनुमान जी की। जब मुसीबतें सामने मुख खोल करके खड़े हो जाए तो अपने आप को छोटा बना लो।
छोटा बना लो, छोटा बना लो, ये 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 क्वालिटी, क्लेवरनेस।
ये ये जब जब मुसीबतें सामने मुख खोलकर खड़ी हैं तो उस समय एक ही बात है कि अपने आप को छोटा बना लो। बहुत किसी से लड़ाई हो जाए, झगड़ा हो जाए, उसके बाद एक ही काम करो, अपने आप को छोटा बना लो।
हम्म।
तब क्या किया हनुमान जी ने? सत जो जनते आनन की ना। हनुमान जी चाहते तो यहां दो सौ हो जाते, लेकिन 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 हनुमान जी सोचा यार एक पांव तेरा होगा लंका में, एक पांव होगा श्री राम के पास, अब बीच में दबी होगी ये।
लेकिन अति लघु रूप। हाँ। हाँ। हाँ।
हाँ, तो राम जी भी सोचेंगे ये ड्रामा क्या कर रहा है, ये वहां सीता जी का पता लगाने गया कि अपनी शक्ति दिखा रहा उसे।
हाँ। हाँ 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 हाँ।
हाँ, और देखिए इसका एक अर्थ ये है, कंपटीशन शुरू हुआ,
ये नेवर एंडिंग है, ये कभी रुकेगा नहीं।
कंपटीशन शुरू हुआ सोलह बत्तीस, बत्तीस के बाद माना चौसठ, उसके बाद फिर डबल हो जाते, करते करते सत योजन तक पहुंच गए।
चौसठ। हाँ।
अब एक को तो यार चुप होना पड़ेगा कि नहीं,
क्योंकि वो तो अपने काम पे है ना।
है ना। अब अब देखो जितना हनुमान जी उससे कंपटीशन कर रहे हैं उतना सीता जी के पास पहुंचने में लेट हो रहे हैं कि नहीं।
हम्म। बिल्कुल हो रहे हैं।
ऐसे ही हनुमान जी की इस प्रसंग से मैं सबको शिक्षा देते हुए ये बोलता हूं कि भाई जब हम अपनी लाइफ में कुछ पाने के लिए किसी से कंपटीशन शुरू कर देते हैं तो सबसे पहले हम अपनी गति रोक लेते हैं, हमारी तरक्की रुक जाती है वहीं, हम अपने लक्ष्य को पाने के लिए उतना ही लेट हो रहे होते हैं।
हम्म।
तब क्या करें, किसी से कंपटीशन ना करके खुद ही विराम दिया।
हम्म। हम्म।
क्या किया? सतजो जन ते आनन की ना।
कि ना
तो इसके बाद हनुमान जी ने अति लघु रूप पवन सुत लीना, बदन पैठ पुनि बाहर आवा, मांगा विधाता सिर नावा, मोहि सुनंजय लाग पटावा, बुद्धि बल मर्म तोर मैं पावा।
पवन सुतली।
खुद ही बोली क्या है बंदर, तेरा बल और बुद्धि का मर्म मैं जाने।
हम्म।
बल कितना ए, भयंकर, और बुद्धि इतना बड़ा होने के बाद छोटे।
हम्म। भयंकर।
यह है बल और बुद्धि की परीक्षा सुरसा की।
सही है।
अब जैसे ही निकले हनुमान जी, राक्षसी ने, सुरसा ने कहा हे बंदर, इतना बड़ा होने के बाद छोटा होने की क्या जरूरत थी। हनुमान जी ने कहा मां दुनिया में बड़ा वही हो सकता है जो बड़ा होकर भी छोटा होना जानता हो।
छोटा होना जानता है, क्या बात है। जय हनुमान।
ये सुरसा है।
जबरदस्त।